यदा यदा ही धर्मस्य, ग्लानिर भवती भारत्र, अभ्युद्धानम्म धर्मस्य, तदात्मानम स्रियम्याम, परिप्रानाय साधूना, इनाशायच दुश्कृताम, धर्मसंस्थापनार पारत्र, संभवामी उगेई। दोस्तों अपनी महाभारत पर कई टीवी सीडियल्स देखे होंगे, तो वहीं महाभारत की कहानी सभी को काफी पसंदाती है। सभी को पता है कि अधर्म पर धर्म की जीत पाने के लिए बहायुद हुआ था। जहां दुरियोधन जैसे अधर्मी और अहंकारी को धर्म का पाठ सिखाने के लिए श्रीकृष्ण ने ये महाभारत का युद छेड़ा था। तो वहीं इस महाभारत के युद से पहले क्या क्या हुआ ये सब आपको जुल्दी ही अब बड़े परदे पर देखने को मिलने वाला है। जिहां दोस्तो जहां आपको बॉलिवूड के सूपर हिट कलाकार महाभारत की किरदारों में नजर आने वाले हैं। इस फिल में देवकी की आठवी संताल यानि कि श्रीकृष्ण का किरदार बॉलिवूड के परफेक्शनिस्ट आमिर खान निभाएंगे। बता दे कि श्रीकृष्ण ने अपने दुस्त मामा कंस का वद किया था। भगवान कृष्ण ने अर्चुन को कुरक्षेत्र यूद के प्रारंभ में गीता उपदेश भी दिया था। श्रीकृष्ण भगवान विश्णू की आठवी अवतार भी थे। इस फिल्म में शांतनू महाभारत के एक प्रमुख पात्र है। ये किरदार आक्टर कमल हसन निभाएंगे। वे हस्तिनापोर के महराज प्रतीब के पुत्र है। उनका विभाग गंगा से हुआ था। फिल्म में गंगा का करदार बॉलिविर की खुपसूरत अभिनेत्री और बच्चन परिवार की बहू यानिके अश्वर हराय बच्चन निभाते हुए नजराएंगे। तो वहीं महाभारत के एक और प्रमुख पात्र भीश्म का करदार अस्वर में सदी के महनायक यानिकी अमिताब बच्चन निभाते हुए नजराएंगे। कौरवों में जेश्ट, धृतराष्ट और गानधार के सौब पुत्रों में सबसे बड़े दुर्योधन जिसके कारण ये युद हुआ अस्वर में दुर्योधन का करदार निभाएंगे अज्यदेवकर। तो वहीं उनके छोटे भाई यानिकी दुस्टाशन का करदार निभाएंगे अभिशेक बच्चन जिदोंने भरी सभा में ड्रौपदी का अपमान किया था। इस फिर में सुर्यदेव और कुंती के पुत्र और पांटवों के सबसे बड़े भाई करण का करदार रतिक रौशन निभाती हुए नजर आएंगे। बता दे कि करण ने ना चाहते हुए भी दुर्योधन का हर गलत और अधर्मी कारे में साथ दिया था। जिस वजह से महाभारत में उनकी मृत्यू उनके ही भाई अर्जुन के हातों हुई। तो वहीं इस फिर्म में अर्जुन का मुख्य करदार निभाएंगे आक्टर फरहान अक्तर जो महाभारत के धर्म स्थापन के काम में श्रीक्रिशन के सार्थी भी बने और द्रौपदी का स्ट्वेंबर जीत कर उनसे शादी भी की। बता दे किस फिर्म में द्रौपदी और पांच्वाले का मुख्य करदार बॉलिवुड की लीडिंग लेडी यानि के दिपिका पादुकोन निभाती हुई नजर आएंगी तो वहीं द्रौपदी पाचो पांडव की पत्नी बनेगी जिसमें कि सबसे जेश्ट्र यानिकी दूसरे भाई भीम का करदार निभाएंगे बाहुबली फेम आक्टर प्रभास तो वहीं नकुल और सहदेव पांडवों में सबसे छोटे थे बता दे कि फल में नकुल का करदार विद्यू जामवाल निभाते हुई नजर आएंगे तो वहीं सहदेव का करदार निभाने व सकुनी जिन का करदार निभाएंगे अक्टर गुल्शन ग्रोवर वैल इसके अलावा भी खबरे हैं कि इस फिल्म में आक्टरस रेखा आक्टर रजनीकांत और आक्टरस वद्याबालन जैसे और भी कई मशूर कलाकार अपनी महत्वपूर्न भूमी का निभाते हुए नजल राय है आपको क्या लगता है कि अतनी बड़ी स्टार कास्ट और मशूर कलाकार होने के बाद ये फिर्म सूपर हिट सा भी थो पाएगी आफे नहीं आप हमें अपनी राय कॉमेंट करके जरूर बताएं अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो आपसे लाइक कीजो शे करने के लिए हमारे जानों को सबस्क्राइब करना बिलकुल ना भूले